हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. करते हैं आप से पॉजिटिव सा नमस्कार and a very warm welcome to rumour mill episode number 57। आप बहुत सारी बात करेंगे WAR 2 की, KGF 3 की, Dhoom 4 की, किंग की अनाउंसमेंट की और Salman Khan के कैमियो के बारे में, सलार का पार्ट 2 के बारे में, Singham Again और Bhool Bhulaiyaa 3 में से किसको ज़्यादा स्क्रीन मिलेंगे और दंगल फिर से आज ट्रेंड क्यों कर रही है, ये सब चीज़ें बात करेंगे। तो उल्टी गिनती चलते हैं और फिर आते हैं हम ज़रा Dhoom 4 के ऊपर। तो Babita Phogat जो कि फोगाट फैमिली से आती हैं और जो दंगल थी वो एक फादर की भी उतनी स्ट्रगल थी जितनी बच्चियों की थी और फिर उन्होंने बहुत नाम रोशन किया। उससे पहले कोई जानता नहीं था इस परिवार को और उस समय के हिसाब से उनको 1 करोड़ रुपए की डील मिली थी और उन्होंने अपनी फैमिली के बारे में जो कुछ भी बताया होगा आमिर खान को, और आमिर खान ने वो मूवी बनाई और वो बहुत अच्छी हिट हो गई इंडिया के अंदर, पर बिगर हिट थी वो चाइना के अंदर और अल्टीमेटली वो 2000 करोड़ रुपए कमा लिए। अब बबीता फोगाट बोलते हैं कि जी मेरे को तो 1 करोड़ रुपए मिले, उन्होंने तो 2000 करोड़ रुपए कमा लिए। अब उनके मन में ये रंजिश है कि भाई ये मेरे को कम पैसे मिले। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने बहुत सारी बातें देखा है कि एक्सप्लॉयटेशन की कहानी नहीं होती है, कि कहानी वो होती है कि जब आप की नीड थी तो आपको 1 करोड़ रुपए भी कोई नहीं दे रहा था, तब आपको मिल गए और आपने हैप्पीली ले लिए, आपने मूवी प्रमोट करी, आपको इज्जत मिली, नाम हुआ और आपका नाम घर घर में पहुंच गया, बच्चियां आपके जैसी बच्ची बनना चाहती हैं स्ट्रॉन्ग। उसके बाद इतने टाइम के बाद रेज करना नेशनल टेलीविज़न के ऊपर मुझे लगता है थोड़ा अजीब है। आपको इतनी प्रॉब्लम थी तो जाओ आमिर खान के घर के अंदर कि जी हमें और पैसे चाहिए। ये थोड़ा सा थोड़ी सी चीप हरकतें हो जाती हैं, वो 1 मिनट फेम वाली बात हो जाती है कि अब एक और आमिर खान के पीछे पड़ जाएगा कोई ना कोई इंसान, अच्छा बबीता जी को आपने पूरे पैसे नहीं दिए, ये पैसे दे दो। किसी को कोई कॉन्ट्रैक्ट के बारे में नहीं पता, लेकिन ये सब बातें शुरू हो जाएंगी। अब मेरे ख्याल से ये सब नहीं होना चाहिए। या तो कोई चीटिंग का केस होता था जी, बोला था कि 10,000 करोड़ मिलेंगे और लेकिन मिले 1 करोड़ रुपए, तो ये थोड़ा अजीब लगता है। उस टाइम पे जो कॉन्ट्रैक्ट था, था आप ज़्यादा मांग लेते, हो सकता है वो ना देते तो किसी और के ऊपर पिक्चर बन जाती। अब इतने सालों बाद तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा अनफेयर है। आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताना। या मोरालिटीज़ आ जानी चाहिए इसके बीच में, ये भी एक पॉइंट हो सकता है कि यार इतने कमाए तो जिस फैमिली की वजह से कमाए उनको थोड़े और दे दो, बट ये थोड़े को कैसे डिफाइन करेंगे? थोड़ा is how much, 2000 crore का how much should be given, and 2000 is not going to his pocket first of all. 2000 के अंदर जो आपकी एडवर्टाइजिंग कॉस्ट होती है, जो आपके एग्जीबिटर्स यानी कि फिल्म हॉल वाले होते हैं वो भी लेके जाते हैं आपके जेब के अंदर, तो फिल्म की कॉस्ट मिलाते मिलाते भी अगर आधा पैसा भी हम लगाएं इसका 1000 करोड़, तो आपने 200 करोड़ रुपए के मतलब मान लो एक्सपेंस कर दिए होंगे, तो 800 करोड़ टेक्निकली आए होंगे, फिर टैक्स भी दिया होगा, तो ऐसा नहीं कि वो बहुत बड़ी कोई इनकम हो गई होगी इसके अंदर, क्योंकि आपको पता ही है कि जितना आके आप टिकट लेते हैं उसके अंदर से एक शेयर गवर्नमेंट को जाता है और एक शेयर अच्छा खासा सा शेयर थिएटर्स वाले भी रख लेते हैं, तो ऐसे चलता है ये सब हिसाब किताब। एनीवेज, जो भी इनका मामला है होपफुली जल्दी सुलझ जाए और ये गंदगी ना हो। मेरे ख्याल से आपस में फ़ोन उठाएं और बात कर लें, ये किसी के थ्रू मैसेज देने वाली बात हमेशा जो होती है ना फ़ैन वॉर्स करा लेती है। जो बाकी की जो न्यूज़ है वो है सिंघम अगेन और Bhool Bhulaiyaa 3 में से किसको ज़्यादा स्क्रीन्स मिलेंगे। अब देखो Bhool Bhulaiyaa 3 ने पहले अप्रोच कर लिया था कि मेरे को इतने स्क्रीन्स चाहिए, उसके स्क्रीन चाहिए, ये है जी वो है, ये सब चीज़ें बातें हुई यहाँ पर। और इन बिटवीन Singham Again जो था ना प्रमोशन कर रहा था, कुछ नहीं कर रहा था, वो लगा हुआ था अपना कुछ ना कुछ करने के लिए, और उसने पीवीआर के साथ एक डील कर लिया। पीवीआर एक नेशनल बड़ी चेन है जिसके अंदर आइनॉक्स वगैरह भी आ जाते हैं। तो मोटे मोटे लेवल पे फिफ्टी फाइव से सिक्सटी परसेंट जो स्क्रीन्स है ऑर्गेनाइज सेक्टर के वो सिंघम को मिल जाएंगे और Bhool Bhulaiyaa को मेरे ख्याल से मोटे मोटे लेवल पे फोर्टी फोर्टी फाइव परसेंट के बीच में कुछ मिलेगा, which is again almost, अगर आप ये देखें कि वो वेटरन स्टार्स हैं उनको पाँच परसेंट एक्स्ट्रा भी मिल भी गया तो ऐसे कोई बहुत बड़ा तीर नहीं बढ़ लग गया। और Bhool Bhulaiyaa को भी बढ़िया स्क्रीन्स मिलेंगे ही मिलेंगे, क्योंकि पहले जितनी भी दो मूवीज़ आई हैं दोनों सुपर हिट थी। अब उसके बाद आ जाती है बात कि जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर हैं, जो सिंगल स्क्रीन्स वाले हैं, वहाँ पर ये सब जो है मेरे ख्याल से ऑन मेरिट चलेगा। जहाँ पर फैमिली ऑडियंस ज़्यादा है वहाँ Bhool Bhulaiyaa को ज़्यादा दिखेगा, जहाँ डिशम डिशम ज़्यादा चलता है, मासी चीज़ें चलती हैं, वहाँ ज़्यादा मिलेगा। या फिर फर्स्ट डे फर्स्ट शो में ही ये डिसाइड हो जाएगा। सिंगल स्क्रीन के बाद तो ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि जो ज़्यादा हो रहा है वहाँ पर हम दिखा देंगे। और सिंगल स्क्रीन में सीटों का भी लिमिटेशन नहीं होता, अच्छी खासी सीटें होती हैं उसके अंदर, भर भर के ऑडियंस आती है उसके अंदर, ठीक है। बाकी सेवन नंबर पे चलते हैं। तो ऐसा जब लग रहा था कि सलार जो है थोड़ी सी ऑफ ट्रैक है और बड़ी मुश्किल से पैसे पूरे कर पा रही है, थोड़ा सा बम्प अप करके भी अपने रेवेन्यूज दिखा रही है, तो पार्ट टू तो ना बनता, ऐसा फीलिंग आई थी बहुत से लोगों को, इंक्लूडिंग मेरे को भी आई थी। तो लेकिन ये तो है जी कि मेकर्स ने शायद ये समझ लिया है कि हमारे पहले वाले के पैसे तो ठीक ठाक से पूरे हो गए, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं पार्ट टू भी बना देता हूँ। तो पार्ट टू बन रहा है जनरली, और जिसको बोला जा रहा है कि जिसके अंदर रियल स्टोरी है, इसके अंदर तो हम सिर्फ बिल्डअप ही कर रहे थे। तो ये उनके बर्थडे वाले दिन प्रभास के अनाउंस हो गया कि हम तो पार्ट टू की शूटिंग के अंदर लग चुके हैं। वेरी गुड। तो शूटिंग करने एक और इंसान निकला हुआ जो कि नेक्स्ट न्यूज़ है, वो है सलमान खान। आ, उनका कैमियो था इसके अंदर, सिंघम के अंदर। आ, कुछ फोटोएं भी इधर उधर आई हैं, बट मेरे को नहीं लगता कि वो ठीक फोटो हैं। बहुत ही टाइट सिक्योरिटी के अंदर वो सब मामला हुआ है। एक बैक शॉट है सलमान खान का, आगे एक सिंघम का शॉट है, वो मेरे ख्याल से आप उसके ऊपर मत जाइए। मैं भी अपने यहाँ इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ क्योंकि फिर स्ट्राइक वगैरह आ जाती है, और स्पेसिफिकली इस तरीके के इंपॉर्टेंट कैमियोज हो तो फटाफट से स्ट्राइक आ जाती है। तो मोटी मोटी बात यह है कि इसके अंदर जो लिंकेज है डायरेक्ट सिंघम की स्टोरी से वो अभी नहीं है। It is something like a cameo which is just an introduction to this character in this universe. जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि सूर्यवंशी के टाइम पे हुआ था, कोई लिंकेज समझ में नहीं आ रहा था ऐसा कि कैसे होगा, और फिर लिंकेज बिठाया गया, कैमियो शैमियो हुए। यहाँ पर भी उसी तरीके का होगा। क्या कुछ सेवियर वाली एंट्री होगी?
पॉसिबिलिटी है कि एक मेगा एक्शन सीक्वेंसेस हो, होगा, लेकिन वो सलमान खान का खुद का होगा, not to save Singham anywhere, right? क्योंकि वो पिक्चर तो ऑलरेडी बन चुकी है, सबमिट हो चुकी है, वहाँ पर दोबारा से किसी को किसी के अंदर सेव करने की कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है। It's a stand alone sequence जो भी होगा। बाकी एक बड़ा बड़े अमाउंट का एक स्कैम का आज न्यूज़ आ रहा था, Rhea Chakraborty और elvish yadav के 500 करोड़ रुपीस का कोई फ्रॉड ऑनलाइन स्पेशल यूनिट ने पकड़ा है और इनको भी नोटिस गया है। इतने बड़े-बड़े अमाउंट के जो फ्रॉड्स हैं, और ऐसा भी नहीं है कि कोई बहुत बड़े-बड़े लोग हैं, लेकिन बहुत बड़े अमाउंट है उसके हिसाब से। तो थोड़ा मेरे को शॉकिंग सा लगा कि 500 crore associated with these two people, not so big also. तो थोड़ा सरप्राइजिंग है। एक यूट्यूब से थोड़ा बड़ा हुआ है, एक because of boyfriends here and there थोड़ी सी ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर आई है। अपनी भी मूवी आई है लेकिन ज़्यादा लाइमलाइट उसकी वजह से सुशांत सिंह हो गए या फिर वो ज़ीरोधा के हेड हो गए, उनके फाउंडर हो गए, उनकी वजह से आ गए कामत साहब जो भी उनका नाम, ठीक है। फोर्थ नंबर पे चलते हैं, रिवर्स ऑर्डर में हम चल रहे हैं। तो किंग की जो अनाउंसमेंट है वो most probably second of November को आने की उम्मीद है। आ, देखो मैं आपको ये निराश नहीं करूँगा, लेकिन ये किंग की छोटी मोटी लुक टेस्ट ज़रूर हुई थी, इसकी भी कोई शूट की कोई खबर मार्केट के अंदर तो नहीं है और ना ही कोई ऐसा कोई बज़ है कि इसकी कोई शूट हुई है। तो ये अनाउंसमेंट हो सकती है, हो सकता है सुहाना खान के साथ कुछ हो। आ, इसके अंदर क्या आपको शाहरुख खान देखने को मिलेंगे? थोड़ा डिफिकल्ट है, तो इसको मैं र्यूमर जोन के अंदर ही रखूँगा, इसके अंदर सच्चाई नहीं है। जो थोड़ी सी डिसहार्टनिंग न्यूज़ है वो थ्री नंबर पे है रखी है मैंने। KGF का जो थर्ड पार्ट है, क्योंकि वन आया ठीक ठाक टाइम पे, टू आ गया, अब लोगों की कॉन्टेम्पलेशन थी कि सलार से लिंक्ड है कि नहीं है, तो पहले तो ये क्लियर हो गया कि सलार से बिल्कुल भी लिंक्ड नहीं है, बिल्कुल अलग टाइमलाइन है, अलग कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। अब ये आएगी कब? पहले तो रामायण कंप्लीट होगी, पार्ट वन और पार्ट टू आपको पता ही है कि एक साथ बनने हैं, ये कोई इसमें गैप नहीं होने हैं। फिर टॉक्सिक की पहले अभी शूटिंग खत्म होनी है, टॉक्सिक और रामायण पैरेलल ही चल रही है थोड़ी थोड़ी, ये भी एक चल रहा है चैप्टर। और इस ये ख़त्म होने के बाद, जो कि ये अपने आप में दो ढाई साल का प्रोग्राम है, और उसके बाद फिर आप KGF 3 के ऊपर जाओगे तो तीन साल का प्रोग्राम हो गया, तो आज से चौथे साल यानी 2028 से पहले आपको देखने को नहीं मिलेगी KGF chapter 3 for sure, ठीक है। इन बिटवीन आपको दो बार रामायण देखने को मिल जाएगी, के जी, ये टॉक्सिक देखने को मिल जाएगी, विच इज़ गुड. बट अगर आपको यश का वो KGF वाला अवतार पसंद है तो फिर the wait will be longer. अच्छा एक और चीज़, देखो देवारा के अंदर जो शिप्स थी और पायरेट्स थे, ये सब चीज़ें आपने देखा था, और पायरेट से लड़ता हुआ एनटीआर साहब भी देखे थे। अब दोबारा लड़ेंगे वो, लेकिन अब थोड़े मॉडर्न अवतार के अंदर होगा। WAR 2 के अंदर स्वॉर्ड सीन के साथ ऋतिक रोशन की एंट्री होगी और बहुत ही स्टाइलाइज तरीके से होगी, जैसे हेलीकॉप्टर वाला शॉट था, ऐसे ही शिप के ऊपर फिस्ट फाइट के साथ इनको दिखाया जाएगा एनटीआर साहब को। देखो एक तो हो गया स्टाइलाइज जोन के अंदर ऋतिक रोशन, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा उसके सामने उसके लिए क्योंकि बहुत सारी मूवी इंक्लूडिंग बैंग बैंग में तो एपिटोम था स्टाइलाइजेशन का, वहाँ बिल्कुल उस जोन के अंदर अगर चला गया तो बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी, लेकिन उसके बारे में डिस्कस क्या ही करना वो कर लेगा। एनटीआर का जो है काफ़ी सारी मूवीज़ देसी अवतार में भी और कुछ जो पोस्टर्स देखे मैंने कि मैंने ज़्यादा मूवी फॉलो नहीं करी है, कुछ मॉडर्न अवतार के अंदर भी है, सिक्स पैक वो ये सब चीज़ें, और इनको दिखा रहे हैं डिशुम डिशुम के फॉर्मेट के अंदर, मतलब फिस्ट पावर के अंदर। ये एक इंटरेस्टिंग टेक होगा क्योंकि जैसे कि मैं पहले भी बोल चुका हूँ, जो उनका बॉडी टाइप है उसके हिसाब से फेस के क्लोजअप्स और ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर लॉन्ग शॉट लोगे और जो दुश्मन वगैरह होंगे थोड़े से हेवीली बिल्ट वगैरह कुछ हो गए तो फिर उस हिसाब से बॉडी इतनी ज़्यादा हाइट नहीं है, लेकिन फेस एक्सप्रेशन तो बहुत ही सॉलिड है। और ये जो मुक्के वुक्के वाली जो सीन है जिसके अंदर यूँ करके दिखाना है, इतना क्लोजअप आना है, ये मेरे ख्याल से अच्छी स्ट्रैटेजी है ये। तो मुझे लगता है कि ये काम कर जाएगा और बहुत ही क्लोजअप लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है because he is very good in expressions at least. तो ये बहुत अच्छा है क्योंकि मुझे देवारा में एक सीन याद है जहाँ पर ये फेल हुआ था होल सिस्टम। यहाँ पर जितने भी क्लोजअप शॉट थे वो काम कर रहे थे एक्शन के अंदर। जितना एनटीआर का एक शॉट आया था जहाँ पर दो ट्रेलर को एक साथ घसीट के वो सी के अंदर फेंक देता है वो एक पहाड़ी से, वो सीन काफ़ी अनरियल लगने लग जाता है क्योंकि अगर आप उसको लॉन्ग शॉट में लेके चले जाते हो, एक तो कंटेनर इतने बड़े बड़े, because N T R is not very tall, तो वो छोटा लगने लग जाता है। It's not like Baahubali वाला साइज़ के आप खींच पा रहे हो, आप थोड़ा सा बिलीवेबल जोन के अंदर चले जाओगे। और फिर पीछे जो जनता जनार्दन खड़ी है वो थोड़ी सी टॉलर है उनसे, तो ये शॉट जो था मेरे ख्याल से थोड़ा सा गलत लिया गया था। ये जो शॉट था ये उनके फेशियल एक्सप्रेशन को ज़्यादा लेना चाहिए था, जो बैक शॉट ज़्यादा हो सकता था जहाँ पर आपको कंधे वंधे स्ट्रॉन्ग तरीके से दिखते, बट लॉन्ग शॉट का कोई सेंस नहीं बनता था, बट लिया गया। एनीवेज मेरे ख्याल से यहाँ पर इसको अलग तरीके से ट्रीट किया जाएगा। और जो सबसे अच्छी बात है कि जो यश चोपड़ा प्रोडक्शन हाउस है वो हीरो को तो हीरो की तरह दिखाता है, दैट्स वन पॉइंट, लेकिन वो विलन्स को बहुत सिग्निफिकेंटली इंपॉर्टेंट तरीके से दिखाता है। कोई भी मूवी आप उठा लीजिए, तो I am hoping कि एनटीआर का एक बेस्ट पार्ट आपको बेस्ट रूप यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब क्योंकि वाई आर एफ की बात हो रही है तो उनकी Dhoom 4 की भी अनाउंसमेंट हुई थी जिसमें रणबीर कपूर की भी बात हुई, श्रद्धा कपूर एज हीरोइन की भी बात हुई। वहाँ पर कि उदय चोपड़ा वाला रोल कौन करेगा, अभिषेक बच्चन वाला रोल कौन करेगा। तो अभिषेक बच्चन वाला रोल तो अभी क्लोज नहीं हुआ है और वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है मेरे समझ के हिसाब से, वो आपको बहुत ही सिग्निफिकेंट तरीके से सोचना पड़ेगा कि किसको लेना है। लेकिन उदय चोपड़ा के रोल, रोल के लिए वरुण धवन को शायद कंसिडर किया जा रहा है और मोटे-मोटे लेवल पे अगर देखा जाए तो उस तरीके का पंटर इंसान और <clears throat> कॉन्फिडेंट ऑन द स्क्रीन मेरे ख्याल से Varun Dhawan, when I read about it and now consume it, I think it will be, be a good fit. अब आपको एक टॉलर अभिषेक बच्चन जैसा इंसान चाहिए, लेकिन uh, वो कौन होगा यंगर जनरेशन के अंदर, वो देखने वाली बात होगी। ठीक है, बाकी हम जल्दी मिलेंगे और Reviews और अपडेट के साथ। Stay connected, bye.